रामाइन क्या है? अर्थात मानस क्या है? रामचरित मानस क्या है? रामचरित मानस है प्रयोग शास्त्रा कैसे जीना है? अपने जीवन को कैसे आगे ले जाना है? कैसे ठाकुर जी का हो जाना है? एक पुत्र का धर्म क्या है एक पिता का धर्म क्या है एक भाई का धर्म क्या है एक मंत्री का धर्म क्या है एक सेवक का धर्म क्या है एक भक्त का धर्म क्या है एक प्रजा का धर्म क्या है अनेकों अनेकों दर्शन जो धर्म की चर्चा है वो रामचरत मानस अर्थात राम का दर्शन है इसलिए कई बार लोग कहते हैं हम कृष्ण को जानते हैं मैं कहते हूं कृष्ण को कैसे जान सकते हैं जब तक राम की मर्यादा का चश्मा नहीं होगा कृष्ण बड़े आड़े तेड़े हैं सावी वो इतने आसानी से करीब नहीं आने देते उनको समझने के लिए एक मरियादित जीवन एक शरंखला चाहिए मरियादा की वो राम देते है तो जो प्रयोग शास्त्र की चर्चा है वो रामायन है पहले जीवन में इन तीनों को समझ ये और जब प्रयोग उत्तम होगा जब प्रयोग श्रिष्ट होगा तो प्रयोग हमें अगर ठीक प्रयोग है तो वो योग की और ले जाएगा और वो शेडम्त भगवत गीता है योग शास्त्र जहां योग श्युवर श्रीकृश्ट ने पूरी दुनिया को संदेश दे रहे हैं कर्म का कर्म की गती का कर्म के प्रभाव का अगर आपका प्रयोग ठीक है तो योग ठीक होगा और योग ठीक है जब तुम उस दर्शन को जान जाओगे तो तीसरा शास्त्र है वियोग शास्त्र श्रीमत भाकवतम जिसका शीर्ष गोपियों का व्योग है भगवान से मिलने का एक सरल रास्ता है तब हम वहाँ पहुँचते हैं पहले प्रयोग करो योग को जानो फिर व्योग की चर्चा होनी चाहिए और जब वो व्योग में हम पहुँचते हैं रास पांचा ध्याई में तब जाकर मैं समझ में आता है कि करश्ण क्या है जिन करश्ण को हम जानने बैठें वो क्या है और उसे ही जानने के लिए गोपियां गोपि गीत और विरह में जी रही है वही दर्शन है वही दर्शन है प्रयोग शास्त्र है, अब प्रयोग means KRIYA यस्प्रयोग का मतलब कोई करम तो हम तीनों के गणों में जाएंगे प्रयोग शास्त्र के, योग सास्त्र के एइसके, तो प्रयोग मतलब KRIYA और योग जो शुरी राधाराने के चरणों में लगी हो ऐसी भावन अगर आपकी है क्रिया भी गोविंद के लिए हो विचार भी गोविंद के लिए हो और भावना भी गोविंद के लिए हो गोविंद ना मिलें ऐसा हो ही नहीं सकता मनसा वाचा कर्मना की चर्चा है और ये तीनों जिस दिन हम एकाकार कर लेते हैं परमात्मा को आपको ढूनना नहीं है क्योंकि परमात्मा ढूनने का विशय नहीं है ये भी लोगों ने गलत अववा फैला दी है ये अववाई है ये परमात्मा को नहीं ढूना जा सकता परमात्मा को ढूनना भी नहीं है कारण ये है परमात्मा ढूनने का विशय नहीं है परमात्मा सरवत्र है खोए हम हैं हमें अपने आपको ढूनना है दुनिया में आए और खो गए चका चौन में माया में परमात्मा कहा नहीं है प्रिलाज से पूछ रहे हैं कहा है तेरे बोला हर जगे है खंबे में बोला हाँ खंबे में से निकल जाए क्या दिक्कत है तुम विश्वास तो करो कि तुमारा गोविंद तुमारे साथ है तो फिर कोई बात ही नहीं है तो अगर इस पूरे दर्शन में जाए तो क्रिया और क्रिया का ऐसे होगी हातों से अगर दूसरे दर्शन में जाए करने का कर्म करने के लिए भगवान ने हमें दिया है अगर नॉर्मल भावश से ही कर दे हम और विचार ही रिदय से होगा विचार तो रिदय से ही होगा हमको विचार रिदय से ही करना है और भावना मस्टिस्क में पैदा होगी ये तीन दर्शन फिर निकल कराए इसके और उसके बाद अगर यही हम समझें तो जो करना है यही सद है यही चिंतन जो रिदय में सदकर्म करू मतलब अपना कर्म हमेशा सदकर्म करो सही करो मतलब मन के अंदर आपका चिंतन सुन्दर होना चाहिए और भावना मस्तिसम गुविंद का आनंद ही आनंद होना चाहिए तब है जीवन का कल्यान इसी को कैते हैं सचदानन